C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-11 की Samajshashtra की पाठ्यपुस्तक Samajshashtra परिचय का ध्वनि पाठ।
पृष्ठ संख्या 46। अध्याय 3। सामाजिक संस्थाओं को समझना। परिचय। यह पुस्तक समाज और व्यक्ति की अंत्यक्रिया के बारे में चर्चा से आरंभ होती है। हमने देखा कि हम में से प्रत्येक का एक व्यक्ति की तरह समाज में एक स्थान या स्थिति होती है। प्रत्येक की एक परिस्थिति और एक या अनेक भूमिकाएं होती है, लेकिन साधारणतः इनका चुनाव करना हमारे नियंत्रण में नहीं होता। यह भूमिकाएं चलचित्रों की भूमिकाओं की तरह नहीं होती जिन्हें कोई अभिनेता अपनी इच्छा से स्वीकार या अस्वीकार कर सके। यहाँ सामाजिक Sansthayein होती हैं जो प्रतिबंधित और नियंत्रित, दंडित और पुरस्कृत करती हैं। सामाजिक Sansthayein राज्य की तरह बृहद या परिवार की तरह लघु हो सकती है। इस अध्याय में हमारा परिचय सामाजिक संस्थाओं से होगा और यह भी बताया जाएगा कि Samajshashtra एवं सामाजिक मानव विज्ञान में इनका अध्ययन किस प्रकार होता है। इस अध्याय में कुछ प्रमुख क्षेत्रों जिनमें महत्वपूर्ण सामाजिक Sansthayein जैसे क परिवार, विवाह और Natedari, ख राजनीति, ग अर्थव्यवस्था, घ धर्म एवं ण शिक्षा होती है। इनका संक्षिप्त वर्णन किया गया है। विस्तृत अर्थ में संस्था उसे कहा जाता है जो स्थापित या कम से कम कानून या प्रथा द्वारा स्वीकृत नियमों के अनुसार कार्य करती है और उसके नियमित तथा निरंतर कार्य चालन को इस नियम को जाने बिना समझा नहीं जा सकता। Sansthayein व्यक्तियों पर प्रतिबंध लगाती हैं, साथ ही यह व्यक्तियों को अवसर भी प्रदान करती है। संस्थाओं को स्वयं में लक्ष्य के रूप में भी देखा जा सकता है। वास्तव में लोगों ने परिवार, धर्म, राज्य या यहाँ तक कि शिक्षा को भी अपने आप में एक लक्ष्य के रूप में माना है। क्रियाकलाप 1। लोगों द्वारा परिवार, धर्म, राज्य के लिए बलिदान देने के उदाहरणों के बारे में सोचें। पृष्ठ संख्या 47।
हम पहले ही देख चुके हैं कि Samajshashtra के अंतर्गत संकल्पनाओं को समझने में अनेक प्रकार की भिन्नताएँ और विरोधाभास है। हमारा परिचय प्रकार्यवादी और संघर्षवादी दृष्टिकोण से भी कराया गया है। हमने यह भी देखा है कि कैसे उन्होंने एक ही विषय वस्तु को विभिन्नता से देखा, जैसे स्तरीकरण या सामाजिक नियंत्रण। इसलिए इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि सामाजिक संस्थाओं के बारे में भी विभिन्न प्रकार की समझ है। एक प्रकार्यवादी दृष्टि सामाजिक संस्थाओं को सामाजिक मानकों, आस्थाओं, मूल्यों और समाज की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निर्मित संबंधों की भूमिका के जटिल ताने बाने के रूप में देखती है। सामाजिक Sansthayein सामाजिक जरूरतों को पूरा करने के लिए विद्यमान होती हैं। इस प्रकार समाज में हमें औपचारिक और अनौपचारिक सामाजिक Sansthayein देखने को मिलती हैं, जैसे परिवार और धर्म अनौपचारिक सामाजिक संस्था के, जबकि कानून और शिक्षा यानी औपचारिक सामाजिक संस्थाओं के उदाहरण हैं। एक संघर्षवादी दृष्टि की मान्यता है कि समाज में सभी व्यक्तियों का स्थान समान नहीं है। सभी सामाजिक Sansthayein, चाहे वह पारिवारिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक, कानूनी या शैक्षणिक हो, समाज के प्रभावशाली अनुभागों, चाहे वे वर्ग, जाति, जनजाति या लिंग के संदर्भ में हो, के हित में संचालित होती है। प्रभावशाली सामाजिक अनुभागों का न केवल राजनीतिक और आर्थिक संस्थाओं पर प्रभुत्व होता है, अपितु वह ये भी सुनिश्चित करते हैं कि शासक वर्ग के विचार ही समाज के विचार बन जाएँ। ये विचार इससे बहुत भिन्न हैं कि किसी समाज की सामान्य आवश्यकताएँ होती हैं। जैसे जैसे आप इस अध्याय का आगे अध्ययन करेंगे, देखें कि क्या आप ऐसे उदाहरणों के बारे में सोच सकते हैं कि कैसे सामाजिक Sansthayein व्यक्तियों को नियंत्रित करती हैं या अवसर भी प्रदान करती हैं। आप यह भी देखें कि क्या वह समाज के विभिन्न अनुभागों पर असमान प्रभाव डालती है। उदाहरण के लिए हम पूछ सकते हैं, कैसे परिवार पुरुषों और महिलाओं को नियंत्रित करने के साथ-साथ अवसर भी प्रदान करता है, या राजनीतिक या कानूनी Sansthayein या राजनीतिक या कानूनी Sansthayein विशेष सुविधा प्राप्त और अधिकार विहीन व्यक्तियों को कैसे प्रभावित करती है।
परिवार, विवाह और Natedari. शायद परिवार जितनी नैसर्गिक कोई अन्य सामाजिक संस्था नहीं दिखाई देती है। प्राय हम यह मानने को तैयार रहते हैं कि सभी परिवार वैसे ही होते हैं जैसे परिवार में हम रहते हैं। कोई और सामाजिक संस्था इतनी व्यापक और अपरिवर्तनीय नहीं दिखती है। Samajshashtra और सामाजिक मानव विज्ञान ने कई दशकों तक विभिन्न संस्कृतियों में यह दर्शाने के लिए क्षेत्रीय अनुसंधान किए कि कैसे विभिन्न समाजों में भिन्न भिन्न स्वरूप होते हुए भी परिवार, विवाह और Natedari Sansthayein सभी समाजों में महत्वपूर्ण हैं। पृष्ठ संख्या 48। उन्होंने यह भी दर्शाया कि किस प्रकार परिवार निजी क्षेत्र, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, शैक्षणिक, सार्वजनिक क्षेत्र से संबंधित है। यह आपको पुनः याद दिला सकता है कि विभिन्न विषयों से लेन देन की आवश्यकता क्यों पड़ती है, जिसकी चर्चा हमने अध्याय एक में की है। प्रकार्यवादियों के अनुसार परिवार अनेक महत्वपूर्ण कार्य करता है जो समाज की बुनियादी आवश्यकताएं पूरी करते हैं और सामाजिक व्यवस्था को स्थायी बनाने में सहायता करते हैं। प्रकार्यवादी दृष्टिकोण का तर्क है कि यदि महिलाएं परिवार की देखभाल करें और पुरुष परिवार की जीविका चलाए तो आधुनिक औद्योगिक समाज श्रेष्ठ कार्य निष्पादन करते हैं। तथापि भारत में किए गए अध्ययन यह सुझाव देते हैं कि अर्थव्यवस्था के औद्योगिक प्रतिमानों में परिवार को मूल होने की आवश्यकता नहीं है। सी उन्नीस सौ तिरानवे तिरासी। फिर भी यह एक उदाहरण है जिससे पता चलता है कि एक समाज के अनुभवों पर आधारित प्रवृत्ति का सामान्यकरण नहीं किया जा सकता है। प्रकार्यवादियों के अनुसार मूल परिवार को औद्योगिक समाज की आवश्यकताएं पूरी करने वाली एक सर्वोत्तम साधन संपन्न इकाई के रूप में देखा जाता है। ऐसे परिवार में घर का एक सदस्य घर से बाहर कार्य करता है और दूसरा सदस्य घर और बच्चों की देखभाल करता है। व्यवहारिक रूप से मूल परिवार में भूमिकाओं के इस विशिष्टीकरण में पति की जीविका चलाने वाले सहायक की तथा पत्नी की घरेलू संरचना में प्रभावशाली भावनात्मक भूमिका शामिल रहती है। गिडिंस 2001। इस दृष्टि पर न केवल अनुचित लिंग भेद के कारण प्रश्न किया जा सकता है, अपितु इतिहास और अनेक संस्कृतियों के अनुभविक अध्ययन दर्शाते हैं कि यह सत्य नहीं है। वास्तव में आप कार्य और अर्थव्यवस्था की चर्चा में देखेंगे कि वस्त्र निर्यात जैसे समकालीन उद्योग में महिलाएं श्रमिक बल का बहुत बड़ा हिस्सा है।
इस तरह का विभाजन यह भी सुझाता है कि पुरुष ही आवश्यक रूप से परिवार के मुखिया हैं। यहाँ दिया गया बॉक्स दर्शाता है कि यह अनिवार्यतः सत्य नहीं है। महिला प्रधान घर। जब पुरुष नगरीय क्षेत्रों में चले जाते हैं तो महिलाओं को हल चलाना पड़ता है और खेतों के कार्यों का प्रबंधन करना पड़ता है। कई बार वह अपने परिवार की एकमात्र भरण पोषण करने वाली बन जाती है। ऐसे परिवारों को महिला प्रधान घर कहा जाता है। विधवापन भी ऐसी पारिवारिक व्यवस्था बना सकता है। यह स्थिति पुरुषों द्वारा दूसरा विवाह करने तथा अपनी पत्नियों, बच्चों और अन्य आश्रितों को धन न भेजने के कारण भी बन सकती है। ऐसी स्थिति में महिला को अपने परिवार की देखभाल सुनिश्चित करनी पड़ती है। दक्षिण पूर्व महाराष्ट्र और उत्तरी आंध्र प्रदेश में कोलम Janjatiya Samuday में महिला प्रधान घर एक स्वीकृत मानक है। पृष्ठ संख्या उनचास। परिवार के स्वरूपों में परिवर्तन। भारत में एक मुख्य बहस मूल परिवार से संयुक्त परिवार की ओर बदलाव के बारे में है। हमने पहले भी देखा है कि Samajshashtra कैसे सामान्य बौद्धिक प्रभावों पर प्रश्न खड़ा करता है। तथ्य यह है कि भारत में मूल परिवार पहले से ही विशेषतः अभावग्रस्त जातियों और वर्गों में हमेशा विद्यमान रहे हैं। समाजशास्त्री ए एम शाह का कथन है कि स्वतंत्रता के बाद भारत में संयुक्त परिवार में निरंतर वृद्धि हुई है। उनके अनुसार इसका मुख्य कारक था भारत में औसत आयु में वृद्धि होना। पुरुषों की आयु में यह वृद्धि 1941-50 से 1981-85 के दौरान 32.5 से 55.4 वर्ष तथा महिलाओं की आयु में 31.7 से 55.7 वर्ष हो गई थी। इसके परिणाम स्वरूप बुजुर्ग लोगों यानी 60 वर्ष या उससे अधिक आयु की संख्या में काफी वृद्धि हो गई थी। शाह लिखते हैं कि हमें यह पूछना होगा कि यह वृद्ध किस तरह के घर में रहते हैं। मैं यह मानता हूँ कि उनमें से अधिकतर संयुक्त घरों में रहते हैं। शाह उन्नीस सौ अट्ठानवे। यह पुनः एक व्यापक सामान्यकरण है, लेकिन समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण हमें इस सामान्य बौद्धिक प्रभाव पर आँख बंद करके विश्वास करने के विरुद्ध सावधान करता है कि संयुक्त परिवार तेजी से कम हो रहे हैं। यह हमें सावधानीपूर्वक तुलनात्मक और आनुभविक अध्ययनों की आवश्यकता के प्रति भी सतर्क करता है।
अध्ययनों से पता चलता है कि किस तरह विभिन्न समाजों में परिवार के विभिन्न स्वरूप पाए जाते हैं। आवास के नियम के अनुसार कुछ समाज अपने विवाह और पारिवारिक प्रथाओं में मातृस्थानिक हैं और कुछ पितृस्थानिक। मातृस्थानिक परिवार में नवदंपति पत्नी के अभिभावकों के साथ रहते हैं, जबकि दूसरी स्थिति में नवदंपति पति के अभिभावकों के साथ रहते हैं। पितृतंत्रात्मक परिवार संरचनाओं में अधिकार और प्रभाव पुरुषों के पास होते हैं, जबकि मातृतंत्रात्मक परिवारों में नियंत्रण लेने में महिलाओं की प्रमुख भूमिका होती है। मातृवंशीय समाज मौजूद हैं, पर मातृतंत्रीय समाजों के बारे में यह दावा नहीं किया जा सकता। परिवार अन्य सामाजिक क्षेत्रों और पारिवारिक परिवर्तनों से संबंधित होते हैं। हमारे दैनिक जीवन में प्राय हम परिवार को अन्य क्षेत्रों जैसे आर्थिक या राजनीतिक से भिन्न और अलग देखते हैं। फिर भी आप स्वयं देखेंगे कि परिवार, गृह, उसकी संरचना और मानक बाकी समाज से गहरे जुड़े हुए हैं। एक रोचक उदाहरण जर्मन एकीकरण के अज्ञात परिणामों का है। 1990 के दशक में एकीकरण के बाद जर्मनी में विवाह प्रणाली में तेजी से गिरावट आई, क्योंकि नए जर्मन राज्य ने एकीकरण से पूर्व परिवारों को प्राप्त संरक्षण और कल्याण की सभी योजनाएँ रद्द कर दी थी। आर्थिक असुरक्षा की बढ़ती भावना के कारण लोग विवाह से इनकार करने लगे। इसे अनजाने परिणाम के रूप में भी जाना जा सकता है। अध्याय एक, पृष्ठ संख्या 50। यहाँ पृष्ठ पर सबसे ऊपर चार चित्र दर्शाए गए हैं। पहले दो चित्रों में गरीब और अमीर परिवारों को दर्शाया गया है। यहाँ दिए गए परिवारों और आवासों में अंतर पर ध्यान दीजिए। अगले दो चित्रों में एक चित्र में महिलाओं को घर के कामकाज करते हुए दिखाया गया है और दूसरे चित्र में पुरुष भवन निर्माण का कार्य कर रहे हैं। कार्य और गृह। इस प्रकार बड़ी आर्थिक प्रक्रियाओं के कारण परिवार और Natedari परिवर्तित और रूपांतरित होते रहते हैं। लेकिन परिवर्तन की दिशा सभी देशों और क्षेत्रों में हमेशा एक समान नहीं हो सकती। हालाँकि इस परिवर्तन का यह भी अर्थ नहीं है कि पिछले मानक और संरचना पूरी तरह नष्ट हो गई है। परिवर्तन और Nirantarta सहवर्ती होते हैं।
परिवार किस तरह लिंगवादी है? इस विश्वास के कारण कि लड़का वृद्धावस्था में अभिभावकों की सहायता करेगा और लड़की विवाह के बाद दूसरे घर चली जाएगी। परिवारों में लड़कों पर अधिक धन खर्च किया जाने लगा। जीव विज्ञान के इस तथ्य के बावजूद कि लड़कों की अपेक्षा लड़कियों के जीवित रहने के अवसर बेहतर होते हैं, भारत में अल्पायु समूह में लड़कियों की मृत्यु दर लड़कों से कहीं अधिक थी। क्रियाकलाप दो। एक तेलुगु अभिकथन है, एक लड़की का पालन करना दूसरे के आँगन में पौधे को पानी देने के बराबर है। ऐसी या इसके विपरीत कहावतों का पता लगाएँ। चर्चा कीजिए कि कैसे प्रसिद्ध कहावतों में समाज की सामाजिक व्यवस्था की झलक मिलती है। पृष्ठ संख्या इक्यावन। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक तालिका दी गई है, जिसमें भारत में 1901 से 2011 के बीच लिंगानुपात दर्शाया गया है। इस तालिका को दो भागों में बांटा गया है, वर्ष और लिंगानुपात। वर्ष 1901 लिंगानुपात नौ सौ बहत्तर, उन्नीस सौ ग्यारह नौ सौ चौंसठ, उन्नीस सौ इक्कीस नौ सौ पचपन, उन्नीस सौ इकतीस नौ सौ पचास, उन्नीस सौ इकतालीस नौ सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन नौ सौ छियालीस, उन्नीस सौ इकसठ नौ सौ इकतालीस, उन्नीस सौ इकहत्तर नौ सौ तीस, उन्नीस सौ इक्यासी नौ सौ चौंतीस, उन्नीस सौ इक्यानवे नौ सौ छब्बीस, दो हज़ार एक नौ सौ तैंतीस, दो हज़ार ग्यारह नौ सौ चालीस। कन्या भ्रूण हत्या की घटनाओं से लिंगानुपात में एकाएक गिरावट होने लगी। बाल लिंगानुपात उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रति 1000 लड़कों पर 934 से कम होकर 2011 में 919 हो गया। बाल लिंगानुपात में प्रतिशत गिरावट अत्यधिक चौंकाने वाली है। समृद्ध राज्यों जैसे पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में स्थिति और भी अधिक खराब है। पंजाब में प्रति 1000 लड़कों के अनुपात में लड़कियों का अनुपात 846 हो गया है। हरियाणा के कुछ जिलों में यह 800 से भी कम हो गया है। विवाह संस्था। ऐतिहासिक रूप से विभिन्न समाजों में विवाह के व्यापक विभिन्न रूप पाए जाते हैं। यह विभिन्न प्रकार के कार्य निष्पादन के लिए भी जाना जाता है। वास्तव में विवाह साथी की खोज का तरीका अनेक विस्मयकारी साधनों और प्रथाओं को उजागर करता है। क्रियाकलाप तीन। विभिन्न समाजों द्वारा विवाह के लिए साथियों की तलाश किए जाने वाले विभिन्न तरीकों का पता लगाइए।
विवाह के रूप। विवाह के अनेक रूप हैं। इन रूपों को विवाह करने वाले साथियों की संख्या और कौन किससे विवाह कर सकता है को नियंत्रित किए जाने वाले नियमों के आधार पर पहचाना जा सकता है। वैधानिक रूप से विवाह करने वाले साथियों की संख्या के संदर्भ में विवाह के दो रूप पाए जाते हैं। एक एक विवाह। दो, बहु विवाह। एक विवाह प्रथा एक व्यक्ति को एक समय में एक ही साथी तक सीमित रखती है। इस व्यवस्था में किसी भी समय में पुरुष केवल एक पत्नी और स्त्री केवल एक पति रख सकती है। यहाँ तक कि जहाँ बहुविवाह की अनुमति है, वहाँ भी एक विवाह ही ज्यादा प्रचलित है। पृष्ठ संख्या बावन। प्राय कई समाजों में व्यक्तियों को पुनः विवाह की अनुमति पहले साथी की मृत्यु या तलाक के बाद दी जाती है, लेकिन वह एक समय में एक से अधिक साथी नहीं रख सकते। ऐसे विवाह को क्रमिक एक विवाह कहा जाता है। अधिकांश भागों में पत्नी की मृत्यु के बाद पुरुषों द्वारा पुनर्विवाह करने का नियम है, लेकिन आप सभी जानते हैं कि उच्च जाति की हिंदू महिलाओं के लिए पुनर्विवाह की स्वीकृति नहीं थी और 19वीं शताब्दी के सुधार आंदोलनों में विधवा पुनर्विवाह एक मुख्य विषय था। शायद आपको इस बारे में ज्यादा जानकारी नहीं होगी कि आज आधुनिक भारत में महिलाओं की आबादी का लगभग 10 प्रतिशत और 50 वर्ष से अधिक आयु की 55 प्रतिशत महिलाएँ विधवा हैं। चेन दो हज़ार तीन सौ तिरपन। बहुविवाह प्रथा एक समय में एक से अधिक साथी होने का द्योतक है और इसमें या तो बहुपत्नी प्रथा यानी एक पति और दो या अधिक पत्नियां अथवा बहुपति प्रथा यानी एक पत्नी और दो या अधिक पति रूप होता है। प्राय जहां आर्थिक स्थितियां कठोर होती है, वहां बहुपति प्रथा समाज की एक प्रतिक्रिया हो सकती है, क्योंकि ऐसी स्थितियों में एक पुरुष पत्नी और बच्चों का पर्याप्त भरण पोषण नहीं कर सकता है। आर्थिक निर्धनता की अवस्थाएँ भी एक समूह पर अपनी आबादी सीमित रखने के लिए दबाव डालती है। विवाह निश्चित करना, नियम और निर्देश। कुछ समाजों में विवाह साथी के चयन का निर्णय अभिभावकों या संबंधियों द्वारा किया जाता है और कुछ अन्य समाजों में साथी का चयन करने में व्यक्तियों को अपेक्षाकृत कुछ स्वतंत्रता होती है।
अंतर्विवाह और बहिर्विवाह के नियम। कुछ समाजों में ये प्रतिबंध अति सूक्ष्म होते हैं, जबकि कुछ अन्य समाजों में किस व्यक्ति से विवाह किया जा सकता है और किससे नहीं के नियम अधिक स्पष्ट और विशेष रूप से परिभाषित होते हैं। विवाह साथी की योग्यता या अयोग्यता नियंत्रित करने वाले नियमों के आधार पर विवाह के रूपों को अंतर्विवाह और बहिर्विवाह के रूप में वर्गीकृत किया गया है। अंतर्विवाह में व्यक्ति उसी संस्कृति समूह में विवाह करता है जिसका वह पहले से ही सदस्य है। उदाहरण के लिए जाति। इसके विपरीत व्यक्ति बहिर्विवाह में अपने समूह से बाहर विवाह करता है। अंतर्विवाह और बहिर्विवाह कुछ Natedari इकाइयों को संदर्भ के रूप में लिया जाता है, जैसे गोत्र, जाति और नस्ल, प्रजातीय या धार्मिक समूह। भारत में विशेषतया उत्तरी भारत के कुछ भागों में गाँव बहिर्विवाह प्रचलित है। गाँव बहिर्विवाह यह सुनिश्चित करता है कि जिन परिवारों में लड़कियों का विवाह किया जाए, वह घर से काफी दूर हो। यह व्यवस्था लड़की के नातेदारों के हस्तक्षेप के बगैर उसके ससुराल में सुचारू परिवर्तन और समायोजन को सुनिश्चित करती है। भौगोलिक दूरी और पितृवंशीय व्यवस्था के असमान संबंध यह सुनिश्चित करते हैं कि विवाहित लड़कियाँ अपने अभिभावकों के पास बार-बार ना जाएँ। इस प्रकार जन्मस्थान से अलग होना एक दुखदाई अवसर है और यह लोकगीतों की विषय वस्तु है जो विदाई के दुख को चित्रित करते हैं। पृष्ठ संख्या तिरपन। पिताजी, हम चिड़ियों की झुंड की तरह हैं। हम दूर उड़ जाएँगी और हमारी उड़ान बहुत लंबी होगी। हमें नहीं मालूम कि हम कहाँ जाएँगी। पिताजी, मेरी पालकी आपके घर से नहीं जा सकती क्योंकि द्वार बहुत छोटा है। बेटी, मैं एक ईंट निकाल दूँगा तुम्हारी पालकी के लिए द्वार बड़ा करने के लिए। तुम्हें अपने घर अवश्य जाना होगा। चानना उन्नीस सौ तिरानवे, डब्ल्यू एस छब्बीस। मैं अपनी बच्ची को पालने में झुलाता हूँ और उसके सुंदर बालों में उंगलियाँ फिरा रहा हूँ। एक दिन दूल्हा आएगा और तुम्हें दूर ले जाएगा। जोर से ढोल नगाड़े बजते हैं और मधुर शहनाई बज रही है। एक अजनबी का बेटा मुझे लेने आ गया है। मेरी सहेलियों, अपने खिलौने लेकर आओ, चलो हम खेलेंगी, क्योंकि अब मैं कभी नहीं खेल पाऊँगी जब मैं एक अजनबी के घर चली जाऊँगी। दुबे 2001 चौरानवे। क्रियाकलाप चार। शादी से संबंधित विभिन्न गीतों को इकट्ठा कीजिए। चर्चा कीजिए कि ये किस तरह शादियों में सामाजिक परिवर्तनों और लिंग संबंधों को प्रतिबिंबित करते हैं।
कुछ बुनियादी संकल्पनाओं, विशेषतः परिवार, Natedari और विवाह को परिभाषित करना। परिवार प्रत्यक्ष Natedari संबंधों से जुड़े व्यक्तियों का एक समूह है, जिसके बड़े सदस्य बच्चों के पालन पोषण का दायित्व लेते हैं। Natedari बंधन व्यक्तियों के बीच के वे सूत्र होते हैं जो या तो विवाह के माध्यम से या वंश परंपरा के माध्यम से रक्त संबंधियों यानी माता-पिता, बहन भाई, संतान आदि को जोड़ते हैं। विवाह को दो वयस्क यानी पुरुष एवं स्त्री व्यक्तियों के बीच लैंगिक संबंधों की सामाजिक स्वीकृति और अनुमोदन के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। जब दो व्यक्तियों का विवाह हो जाता है तो वे परस्पर नातेदार बन जाते हैं। इस प्रकार वैवाहिक बंधन भी व्यापक क्षेत्र में लोगों को जोड़ते हैं। विवाह के माध्यम से अभिभावक, भाई बहन तथा अन्य रक्त संबंधी जीवन साथी के रिश्तेदार बन जाते हैं। क्रियाकलाप पाँच। क्या आपने कभी वैवाहिक विज्ञापन देखे हैं? अपनी कक्षा को समूहों में विभाजित कीजिए और विभिन्न समाचार पत्रों, पत्रिकाओं तथा इंटरनेट को देखिए। अपने निष्कर्षों पर चर्चा कीजिए। क्या आप सोचते हैं कि अंतर विवाह आज भी प्रचलित मानक है? विवाह की पसंद को समझने में यह आपकी कैसे सहायता करता है? अधिक महत्वपूर्ण यह है कि यह समाज के किस प्रकार के परिवर्तनों की झलक देता है। पृष्ठ संख्या चौवन। जन्म के परिवार को जन्म का परिवार यानी फैमिली ऑफ ओरिएंटेशन कहा जाता है और जिस परिवार में व्यक्ति का विवाह होता है उसे प्रजनन का परिवार यानी फैमिली ऑफ प्रोक्रिएशन कहा जाता है। रक्त के माध्यम से बने नातेदारों को समरक्त नातेदार और विवाह के माध्यम से बने नातेदारों को वैवाहिक नातेदार कहा जाता है। अगले अनुभाग में कार्य और आर्थिक संस्थाओं पर चर्चा में आप पाएंगे कि कैसे परिवार और आर्थिक जीवन गहन रूप से अंतः संबंधित हैं। कार्य और आर्थिक जीवन। कार्य क्या है? बच्चे और छोटे विद्यार्थी के रूप में हम कल्पना करते हैं कि जब हम बड़े होंगे तो किस प्रकार का कार्य करेंगे। यहाँ पर कार्य स्पष्ट रूप से सवेतन रोजगार का द्योतक है। आधुनिक समय में यह कार्य का सर्वाधिक समझ में आने वाला अर्थ है।
वास्तव में यह एक अत्यधिक सरलीकृत विचार है। अनेक प्रकार के कार्य सवेतन रोज़गार के विचार की पुष्टि नहीं करते। उदाहरण के लिए अनौपचारिक अर्थव्यवस्था में किए जाने वाले अधिकांश कार्य प्रत्यक्षतः किसी औपचारिक रोज़गार आंकड़ों में नहीं गिने जाते। अनौपचारिक अर्थव्यवस्था का अर्थ है नियमित रोज़गार के क्षेत्र से परे किए जाने वाला कार्य व्यवहार। इसमें कभी-कभी किए गए कार्य या सेवा के बदले नगद भुगतान किया जाता है, लेकिन इसमें वस्तुओं या सेवाओं का प्रत्यक्ष आदान-प्रदान भी अक्सर किया जाता है। हम कार्यों को शारीरिक और मानसिक परिश्रमों के द्वारा किए जाने वाले ऐसे सवैतनिक और अवैतनिक कार्यों के रूप में परिभाषित कर सकते हैं, जिनका उद्देश्य मानव की आवश्यकताएँ पूरी करने के लिए वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करना है। ऐसा कोई कार्य नहीं था जिसे टीनी की नानी ने जीवन में किसी न किसी अवस्था में आजमाया ना हो। अपना कप उठाने की आयु से ही उसने प्रतिदिन दो वक्त भोजन और पहनने के वस्त्रों के बदले लोगों के घरों में विभिन्न तरह के बेमेल कार्य करना आरंभ कर दिया था। बेमेल कार्यों का सही अर्थ क्या है, ये वे ही जान सकते हैं जिन्होंने हंसने और दूसरे बच्चों के साथ खेलने की आयु में वे कार्य किए हैं। बच्चे का झुंझुना हिलाने से लेकर स्वामी के सिर की मालिश करने तक सभी नीरस कार्य बेमेल कार्य में आ सकते हैं। चुगताई 2004 125। अपने प्रेक्षण या साहित्य से या यहाँ तक कि फिल्मों से भी इस प्रकार किए गए विभिन्न प्रकार के कार्यों का पता लगाइए और चर्चा कीजिए। पृष्ठ संख्या 55। यहाँ चार चित्रों के माध्यम से विभिन्न प्रकार के कार्य दर्शाए गए हैं। पहले चित्र में कॉल सेंटर को दर्शाया गया है, दूसरे में एक दुकान दी गई है, तीसरे चित्र में नारियल के पेड़ पर चढ़ा हुआ व्यक्ति दर्शाया गया है और चौथे व अंतिम चित्र में सिलाई करती हुई महिलाएँ दी गई हैं। क्रियाकलाप 6। ग्राम आधारित व्यवसायों में लगे भारतीयों की संख्या ज्ञात कीजिए और उन व्यवसायों की एक सूची बनाइए। कार्य के आधुनिक रूप और श्रम विभाजन। पूर्व आधुनिक समाज में अधिकतर लोग खेतों में कार्य करते थे या पशुओं की देखभाल करते थे। औद्योगिक रूप से विकसित समाज में जनसंख्या का बहुत छोटा भाग कृषि कार्यों में लगा हुआ है और स्वयं कृषि का भी औद्योगिकीकरण हो गया है।
इसका कार्य मानव द्वारा करने की अपेक्षा अधिकांशतः मशीनों द्वारा किया जाने लगा है। भारत जैसे देश में आज भी अधिकतर जनसंख्या ग्रामीण और कृषि कार्यों में या अन्य ग्राम आधारित व्यवसायों में लगी हुई है। पृष्ठ संख्या छप्पन। भारत में और भी कई प्रवृत्तियाँ हैं। उदाहरण के लिए सेवा क्षेत्र का विस्तार। आधुनिक समाजों की अर्थव्यवस्था की एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है अत्यधिक जटिल श्रम विभाजन। कार्य असंख्य विभिन्न व्यवसायों में विभाजित हो गया है, जिसमें लोग विशेषज्ञ हैं। पारंपरिक समाजों में गैर कृषि कार्यों को हस्त कौशल की दक्षता के साथ जोड़ा जाता है। हस्त कौशल लंबे प्रशिक्षण के माध्यम से सीखा जाता था और सामान्यतः श्रमिक उत्पादन प्रक्रिया के आरंभ से अंत तक सभी कार्य करता था। आधुनिक समाज ने भी कार्य की स्थिति में परिवर्तन देखा है। औद्योगिकीकरण से पूर्व अधिकतर कार्य घर पर किए जाते थे और कार्य पूरा करने में परिवार के सभी सदस्य सामूहिक रूप से हाथ बटाते थे। औद्योगिक प्रौद्योगिकी में विकास, जैसे बिजली और कोयले से मशीन संचालन ने घर और कार्यों को अलग करने में योगदान दिया। पूंजीपति उद्योगपतियों के कारखाने औद्योगिक विकास का केंद्र बिंदु बन गए। क्रियाकलाप सात। ज्ञात करें कि हाल ही के वर्षों में क्या भारत में सेवा क्षेत्र में परिवर्तन हुआ है? ये क्षेत्र कौन-कौन से हैं? क्रियाकलाप आठ। क्या आपने मुख्य बुनकर को कार्य करते देखा है? ज्ञात करें कि एक शॉल बनाने में कितना समय लगता है। क्रियाकलाप नौ। अपने खाने वाले भोजन, रहने वाले मकान में प्रयुक्त सामग्री और पहनने वाले वस्त्रों की सूची बनाएँ। ज्ञात कीजिए कि इन्हें किसने और कैसे बनाया। उद्योगों में नौकरी करने वाले लोग विशिष्ट कार्यों को करने के लिए प्रशिक्षित थे और इस कार्य के बदले उन्हें वेतन मिलता था। प्रबंधक कार्यों का निरीक्षण करते थे क्योंकि उनका कार्य श्रमिक की उत्पादकता बढ़ाना और अनुशासन बनाए रखना था। आधुनिक समाजों की एक मुख्य विशेषता है परस्पर आर्थिक निर्भरता का असीमित विस्तार। हम सभी बहुत से अन्य श्रमिकों पर निर्भर करते हैं जो हमारे जीवन को बनाए रखने वाले उत्पादों और सेवाओं के लिए संपूर्ण विश्व में फैले हुए हैं। कुछ अपवादों को छोड़ दें तो आधुनिक समाजों में अधिकतर लोग अपने भोजन व रहने वाले मकान का या अपने उपभोग की भौतिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते हैं।
कार्य रूपांतरण। औद्योगिक प्रक्रियाएँ उन सरल संक्रियाओं में विभाजित हो गई जिनका सही समय निर्धारण, संगठन और निगरानी की जा सकती थी। थोक उत्पादन के लिए थोक बाजारों की आवश्यकता होती है। साथ ही उत्पादन की प्रक्रिया में कई नव Parivartan हुए। पृष्ठ संख्या सत्तावन। इस पृष्ठ पर यहाँ छह चित्र दिए गए हैं, जिसके माध्यम से कपास से कपड़े तक का सफर दिखाया गया है। चित्रों के दो समुच्चयों में दिए गए उत्पादन के दो विभिन्न प्रकारों की चर्चा करें। कारखाने में कपड़ा उत्पादन। पृष्ठ संख्या अट्ठावन। इस पृष्ठ पर छह चरणों के माध्यम से धान की कटाई से अंतिम चरण तक की प्रक्रिया दिखाई गई है। गाँव में धान की कटाई। पृष्ठ संख्या उनसठ। शायद इनमें सबसे महत्वपूर्ण स्वचालित उत्पादन की कड़ियों यानी मूविंग असेंबली लाइन का निर्माण था। आधुनिक औद्योगिक उत्पादन के लिए महँगे उपकरणों और निगरानी व्यवस्थाओं के माध्यम से कर्मचारियों की निरंतर निगरानी करना आवश्यक है। पिछले कई दशकों से उदार उत्पादन और कार्य के विकेंद्रीकरण की तरफ झुकाव हुआ है। यह तर्क दिया जाता है कि भूमंडलीकरण के इस दौर में व्यवसाय और देशों के बीच प्रतिस्पर्धा में वृद्धि हो रही है, इसलिए व्यवसाय संघ के लिए बदलती बाजार अवस्थाओं के अनुकूल उत्पादन को संगठित करना आवश्यक हो गया है। नई व्यवस्था कैसे कार्य करती है और श्रमिकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है, इसे समझने के लिए बंगलौर में किए गए एक उद्योग के अध्ययन के एक भाग को पढ़िए। उद्योग बड़ी आपूर्ति श्रृंखला का एक अनिवार्य भाग होता है और इस प्रकार निर्माता की स्वतंत्रता उस सीमा तक ही सीमित होती है। डिजाइनर से लेकर अंतिम उपभोक्ता तक वास्तव में सैकड़ों से अधिक संक्रियाएँ होती है। इस श्रृंखला में केवल पंद्रह संक्रियाएँ ही निर्माता के हाथ में होती है। वेतन वृद्धि को लेकर किए गए किसी भी गहन आंदोलन से निर्माता अपने कार्यों को अन्य स्थानों पर ले जाएँगे, जो यूनियन के नेताओं की पहुँच से दूर होगा। चाहे यह विद्यमान न्यूनतम मजदूरी अदायगी का मामला हो या इसमें आगे महत्वपूर्ण वेतन वृद्धि का। यहाँ महत्वपूर्ण बात है फुटकर विक्रेता का समर्थन प्राप्त करना, ताकि उच्चतम वेतन संरचना और उसके प्रभावशाली कार्यान्वयन के लिए सरकार और स्थानीय एजेंसियों पर दबाव बनाया जा सके। इस प्रकार यहाँ पर विचार अंतर्राष्ट्रीय विचार मंच बनाने का है। राय चौधरी 2005 2254।
उपर्युक्त रिपोर्ट का सावधानीपूर्वक अध्ययन करें। देखें कि उत्पादन के नए संगठन तथा देश से बाहर उपभोक्ताओं के एक निकाय ने उत्पादन की अर्थव्यवस्था और राजनीति को किस प्रकार बदल दिया है। राजनीति। राजनीतिक संस्थाओं का सरोकार समाज में शक्ति के बंटवारे से है। सामाजिक संस्थाओं को समझने में दो संकल्पनाएँ बहुत महत्वपूर्ण हैं। ये हैं शक्ति और सत्ता। शक्ति व्यक्तियों या समूहों द्वारा दूसरों के विरोध करने के बावजूद अपनी इच्छा पूरी करने की योग्यता है। इसका अभिप्राय है कि जिसके पास शक्ति होती है, वे ऐसा करते हैं, क्योंकि दूसरों के पास शक्ति नहीं होती है। किसी समाज में निश्चित मात्रा में शक्ति होती है और यदि कुछ लोगों के पास ये है तो दूसरों के पास नहीं होगी। दूसरे शब्दों में एक व्यक्ति या समूह के पास शक्ति पृथकता में नहीं होती, बल्कि यह दूसरों से संबंधित होती है। पृष्ठ संख्या साठ। शक्ति की यह अभिधारणा स्पष्ट रूप से विस्तृत है और यह परिवार में बड़ों के द्वारा बच्चों को घरेलू जिम्मेदारियों में लगाने से लेकर विद्यालय में मुख्य अध्यापक द्वारा अनुशासन लागू करने तक, कारखाने के मुख्य प्रबंधक द्वारा प्रबंधकों को कार्य आवंटित करने से लेकर अपने दलों के कार्यक्रमों को नियंत्रित करने वाले राजनीतिक नेताओं तक फैला हुआ है। मुख्य अध्यापक को विद्यालय में अनुशासन बनाए रखने की शक्ति है। राजनीतिक दल के अध्यक्ष को दल से किसी सदस्य को निकालने की शक्ति है। प्रत्येक मामले में व्यक्ति या समूह को उस सीमा तक शक्ति प्राप्त है कि दूसरों को उनकी इच्छा का पालन करना होता है। इस अर्थ में राजनीतिक क्रियाओं या राजनीति का सरोकार शक्ति से है। लेकिन अपने उद्देश्य की प्राप्ति हेतु शक्ति कैसे लागू होती है? क्यों कुछ लोग दूसरों के आदेशों का पालन करते हैं? इन प्रश्नों के उत्तर सत्ता की संबंधित संकल्पना के संदर्भ में प्राप्त किए जा सकते हैं। शक्ति का उपयोग सत्ता के माध्यम से किया जाता है। सत्ता शक्ति का वह रूप है जिसे वैध होने के रूप में स्वीकार किया जाता है, अर्थात जिसे सही और न्यायपूर्ण माना जाता है। ये संस्थागत है क्योंकि ये वैधता पर आधारित होती है। सामान्यतः लोग उनकी शक्ति को स्वीकार करते हैं जिनके पास सत्ता होती है, क्योंकि वे उनके नियंत्रण को उचित और न्यायपूर्ण मानते हैं। अक्सर कुछ विचारधाराएँ होती हैं जो वैधता की इस प्रक्रिया में सहायता करती है।
राज्य विहीन समाज। साठ वर्षों से भी पूर्व सामाजिक मानव विज्ञानियों द्वारा किए गए राज्य विहीन समाजों के आनुभविक अध्ययन दर्शाते हैं कि बिना आधुनिक सरकारी तंत्र के व्यवस्था कैसे बनाई जाती है। इसके बदले Natedari, विवाह और आवास पर आधारित गठबंधनों के द्वारा और धार्मिक कृत्यों और समारोहों में मित्रों और विरोधियों की भागीदारी से विभिन्न भागों में विपरीत संतुलन बन जाता था। जैसा कि हम जानते हैं, आधुनिक राज्य की एक निश्चित संरचना और औपचारिक कार्यविधियाँ हैं। फिर भी क्या राज्य विहीन समाजों की उपरोक्त वर्णित कुछ अनौपचारिक विशेषताएँ राज्य के समाजों में भी विद्यमान नहीं है? राज्य की संकल्पना। राज्य वहाँ विद्यमान होता है जहाँ सरकार का एक राजनीतिक तंत्र यानी नागरिक सेवा कार्मिकों के साथ साथ संसद या कांग्रेस जैसी Sansthayein एक निश्चित क्षेत्र पर शासन करता है। सरकार की सत्ता एक वैध व्यवस्था से समर्थित होती है और जो अपनी नीतियों को लागू करने के लिए सैन्य शक्ति के उपयोग की क्षमता रखती है। प्रकार्यवादी दृष्टिकोण राज्य को समाज के सभी अनुभागों के हितों के प्रतिनिधि के रूप में देखता है। संघर्षवादी दृष्टिकोण राज्य को समाज के प्रभावशाली अनुभागों के प्रतिनिधि के रूप में देखता है। आधुनिक राज्य पारंपरिक राज्यों से बहुत भिन्न है। यह राज्य प्रभुसत्ता, नागरिकता और अक्सर राष्ट्रवादी विचारों द्वारा परिभाषित है। प्रभुसत्ता का अभिप्राय एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र पर एक राज्य के अविवादित राजनीतिक शासन से है। पृष्ठ संख्या इकसठ। क्रियाकलाप दस। पता लगाएँ कि विभिन्न देशों में महिलाओं को मतदान का अधिकार कब मिला। आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि मतदान और सार्वजनिक पद पर खड़े होने का अधिकार प्राप्त होने के बावजूद महिलाओं का प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है? क्या शक्ति अपने व्यापक अर्थ में संसद और अन्य संस्थाओं में महिलाओं के कम प्रतिनिधित्व को समझने के लिए एक उपयोगी संकल्पना होगी? क्या परिवारों और घरों में विद्यमान श्रम विभाजन महिलाओं की राजनीतिक जीवन में भागीदारी को प्रभावित करता है? ज्ञात करें कि संसद में महिलाओं के लिए 33 प्रतिशत आरक्षण की मांग क्यों की जा रही है। आरंभ में प्रभुसत्तात्मक राज्यों में नागरिकता के साथ राजनीतिक भागीदारी के अधिकारों का पालन नहीं किया जाता था। इन्हें अधिकांशतः संघर्षों के द्वारा प्राप्त किया जाता था, जिसने राजतंत्र की शक्तियों को सीमित कर दिया अथवा उन्हें सक्रिय रूप से पचुत्य कर दिया। फ्रांस की क्रांति और हमारा भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष इस तरह के आंदोलनों के दो प्रमुख उदाहरण हैं।
नागरिकता के अधिकार में नागरिक, राजनीतिक और सामाजिक अधिकार शामिल हैं। नागरिक अधिकारों में व्यक्तियों को अपनी इच्छा अनुसार रहने की जगह चुनने की, भाषा और धर्म की स्वतंत्रता, अपनी संपत्ति रखने का अधिकार तथा कानून के समक्ष समान न्याय का अधिकार शामिल है। राजनीतिक अधिकारों में चुनावों में भाग लेने और सार्वजनिक पदों के लिए खड़े होने का अधिकार शामिल है। अधिकतर देशों में सरकारें सर्वव्यापक मतदान के सिद्धांत को स्वीकार करने से इनकार करती थी। आरंभिक वर्षों में न केवल महिलाओं को अपितु पुरुषों की बड़ी जनसंख्या को भी मतदान से बाहर रखा जाता था, क्योंकि एक निश्चित मात्रा में संपत्ति होना इसका मापदंड था। महिलाओं को बहुत समय तक इस अधिकार के लिए इंतजार करना पड़ा। तीसरे प्रकार की नागरिकता का अधिकार सामाजिक अधिकार है। इनका सरोकार प्रत्येक व्यक्ति को कुछ न्यूनतम स्तर तक आर्थिक कल्याण और सुरक्षा प्राप्त होने के विशेष अधिकार से है। इन अधिकारों में शामिल है स्वास्थ्य लाभ, बेरोजगारी भत्ता और न्यूनतम मजदूरी निर्धारित करने के अधिकार। क्रियाकलाप 11। सामाजिक अधिकार लागू न करने वाले विभिन्न राज्यों के बारे में सूचनाएँ एकत्रित करें। पता करें कि इसके बारे में क्या सफाई दी जाती है। चर्चा करें और देखें कि क्या आप आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र के बीच कोई संबंध देख पाते हैं। क्रियाकलाप 12। ऐसी घटनाओं की सूचनाएँ एकत्रित करें जो सार्वभौमिक अतः अंत्य संबंधित विकास को दर्शाती है तथा साथ ही प्रजातीय, धार्मिक और राष्ट्रीय मतभेदों को प्रदर्शित करने वाली घटनाओं के बारे में भी सूचनाएँ एकत्रित करें। चर्चा करें कि राजनीति और अर्थशास्त्र उनमें क्या भूमिका निभा सकते हैं। पृष्ठ संख्या बासठ। सामाजिक या कल्याणकारी अधिकारों की व्यापकता ने कल्याणकारी राज्यों को जन्म दिया, जो कि पश्चिमी समाजों में दूसरे विश्व युद्ध के समय से स्थापित किए गए थे। पूर्व समाजवादी देशों के समाजों की इस क्षेत्र में काफी अच्छी व्यवस्था थी। अधिकतर विकासशील देशों में वास्तव में ये विद्यमान नहीं था। आजकल पूरे विश्व में इन सामाजिक अधिकारों को राज्य का उत्तरदायित्व और आर्थिक विकास में रुकावट मानकर इन पर आक्रमण किया जा रहा है। राष्ट्रवाद को प्रतीकों और विश्वासों के एक समुच्चय के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जो एक राजनीतिक समुदाय का भाग होने का बोध कराता है। इस प्रकार व्यक्ति को ब्रिटिश, भारतीय, इंडोनेशियाई या फ्रांसीसी होने में गर्व और बंधुता की भावना का अनुभव होता है।
संभवतः व्यक्ति को हमेशा किसी न किसी प्रकार के सामाजिक समूहों जैसे अपने परिवार, गोत्र या धार्मिक समुदाय के साथ एक प्रकार की पहचान होने का भाव रहता है। तथापि राष्ट्रवाद आधुनिक राज्य के विकास के साथ ही प्रकट हुआ है। समकालीन विश्व सार्वभौमिक बाजार के तेजी से विस्तार और गहन राष्ट्रवादी भावनाओं और संघर्षों दोनों की वजह से जाना जाता है। समाजशास्त्रियों की रुचि सिर्फ औपचारिक सरकारी तंत्र के अध्ययन में ही नहीं, अपितु शक्ति के व्यापक अध्ययन में भी है। इसकी रुचि प्रजाति, भाषा और धर्म आधारित दलों, वर्गों, जातियों एवं समुदायों के बीच शक्ति के वितरण में रही है। इसका ध्यान सिर्फ विशिष्ट राजनीतिक संघ जैसे राज्य विधानमंडलों, नगर परिषदों और राजनीतिक दलों पर ही नहीं, अपितु अन्य संघों जैसे विद्यालयों, बैंकों और धार्मिक संस्थाओं पर भी है, जिनका प्राथमिक उद्देश्य राजनीतिक नहीं है। Samajshashtra का विषय क्षेत्र काफी व्यापक है। इसका क्षेत्र अंतर्राष्ट्रीय आंदोलनों जैसे महिला या पर्यावरण आंदोलन से लेकर ग्रामीण दलों तक फैला हुआ है। धर्म। धर्म काफी लंबे समय से अध्ययन और चिंतन का विषय रहा है। अध्याय एक में हमने देखा कि कैसे समाज के बारे में सामाजिक निष्कर्ष धार्मिक चिंतनों से अलग है। धर्म का समाजशास्त्रीय अध्ययन धर्म के धार्मिक या ईश्वर मीमांसीय अध्ययन से कई तरीके से अलग है। पहला, यह धर्म समाज में वास्तव में कैसे कार्य करता है और अन्य संस्थाओं के साथ इसका क्या संबंध है के बारे में आनुभविक अध्ययन करता है। दूसरा, यह तुलनात्मक पद्धति का उपयोग करता है। तीसरा, यह समाज और संस्कृति के अन्य पक्षों के संबंध में धार्मिक विश्वासों, व्यवहारों और संस्थाओं की जांच करता है। आनुभविक पद्धति का अर्थ है कि समाजशास्त्री धार्मिक प्रघटनाओं के लिए निर्णायक उपागम को नहीं अपनाता। तुलनात्मक पद्धति महत्वपूर्ण है क्योंकि यह एक अर्थ में सभी समाजों को एक दूसरे के समान स्तर पर रखती है। पृष्ठ संख्या तिरसठ। यह बिना किसी पूर्वाग्रह और भेदभाव के अध्ययन में सहायता करती है। समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण का अर्थ है कि धार्मिक जीवन को केवल घरेलू जीवन, आर्थिक जीवन और राजनीतिक जीवन के साथ संबद्ध करके ही बोधगम्य बनाया जा सकता है। धर्म सभी ज्ञात समाजों में विद्यमान है। हालांकि धार्मिक विश्वास और व्यवहार एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति में बदलते रहते हैं। सभी धर्मों की समान विशेषताएं हैं। प्रतीकों का समुच्चय, श्रद्धा या सम्मान की भावनाएं, अनुष्ठान या समारोह, विश्वासकर्ताओं का एक समुदाय।
धर्म के साथ संबद्ध अनुष्ठान विविध प्रकार के होते हैं। अनुष्ठानिक कार्यों में प्रार्थना करना, गुणगान करना, भजन करना, विशेष प्रकार का भोजन करना या ऐसा भोजन नहीं करना, कुछ दिनों का उपवास रखना और इसी प्रकार के अन्य कार्य शामिल होते हैं। चूँकि अनुष्ठानिक कार्य धार्मिक प्रतीकों से संबद्ध होते हैं, अतः इन्हें प्राय सामान्य जीवन की आदतों और क्रियाविधियों से एकदम भिन्न रूप में देखा जाता है। दैवीय सम्मान में मोमबत्ती या दिया जलाने का महत्व सामान्यतया कमरे में रोशनी करने से एकदम भिन्न होता है। धार्मिक अनुष्ठान प्राय व्यक्तियों द्वारा अपने दैनिक जीवन में किए जाते हैं, लेकिन सभी धर्मों में विश्वासकर्ताओं द्वारा सामूहिक समारोह भी किए जाते हैं। सामान्यतः ये नियमित समारोह विशेष स्थानों, चर्चों, मस्जिदों, मंदिरों, तीर्थों में आयोजित किए जाते हैं। धर्म एक पवित्र क्षेत्र है। इस बात पर विचार करें कि विभिन्न धर्मों के सदस्य पवित्र क्षेत्र में प्रवेश करने के पूर्व क्या करते हैं। उदाहरण के लिए सिर को ढकते हैं या नहीं ढकते, जूते उतारते हैं या विशेष प्रकार के वस्त्र धारण करते हैं आदि। इन सब में जो बात समान है वह है श्रद्धा की भावना, पवित्र स्थानों या स्थितियों की पहचान और उनके प्रति सम्मान की भावना। एमिल दुर्खाइम का अनुसरण करने वाले धर्म के समाजशास्त्री उस पवित्र क्षेत्र को समझने में रुचि रखते हैं जिसे प्रत्येक समाज सांसारिक चीजों से भिन्न रखता है। अधिकतर मामलों में पवित्रता में अलौकिकता का तत्व होता है। अधिकांशतः किसी वृक्ष या मंदिर की पवित्रता के साथ यह विश्वास जुड़ा होता है कि इसके पीछे कोई अलौकिक शक्ति है, इसीलिए यह पवित्र है। तथापि यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि कुछ धर्म जैसे आरंभिक बौद्ध धर्म और कन्फ्यूशियसवाद में अलौकिकता की कोई संकल्पना नहीं थी, लेकिन जिन व्यक्तियों और चीजों को वे पवित्र मानते थे उनके लिए उनमें पर्याप्त श्रद्धा थी। धर्म का समाजशास्त्रीय अध्ययन करते हुए चलिए हम प्रश्न पूछते हैं कि धर्म का अन्य सामाजिक संस्थाओं के साथ क्या संबंध है। धर्म का शक्ति और राजनीति के साथ बहुत निकट का संबंध रहा है। उदाहरण के लिए इतिहास में समय-समय पर सामाजिक परिवर्तन के लिए धार्मिक आंदोलन हुए हैं, जैसे विभिन्न जाति विरोधी आंदोलन या लिंग आधारित भेदभाव के विरुद्ध आंदोलन। पृष्ठ संख्या चौसठ। धर्म किसी व्यक्ति की निजी आस्था का मामला नहीं, अपितु इसका सार्वजनिक स्वरूप भी होता है और धर्म का यही सार्वजनिक स्वरूप समाज की अन्य संस्थाओं के संबंध में महत्वपूर्ण होता है।
हमने देखा है कि समाजशास्त्र शक्ति को कैसे व्यापक संदर्भ में देखता है। अतः राजनीतिक और धार्मिक क्षेत्र के बीच संबंध को जानना समाजशास्त्रीय हित में है। शास्त्रीय समाजशास्त्रियों का विश्वास था कि जैसे जैसे समाज आधुनिक होता जाएगा, धर्म का जीवन के विभिन्न क्षेत्रों पर प्रभाव कम होता जाएगा। पंथ निरपेक्षता की संकल्पना इस प्रक्रिया का वर्णन करती है। समकालीन घटनाएँ समाज के विभिन्न पक्षों में धर्म की दृढ़ भूमिका की जानकारी देती हैं। आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि ऐसा है? मैक्स वेबर 1864-1920 के महत्वपूर्ण कार्य दर्शाते हैं कि समाजशास्त्र सामाजिक और आर्थिक व्यवहार के अन्य पक्षों के साथ धर्म के संबंधों को कैसे देखता है। वेबर का तर्क है कि कैल्विनवाद यानी प्रोटेस्टेंट ईसाई धर्म की एक शाखा ने आर्थिक संगठन के साधन के रूप में पूंजीवाद के उद्भव और विकास को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया था। कैल्विनवादियों का विश्वास था कि विश्व की रचना भगवान की महिमा के लिए हुई। इसका अभिप्राय है कि इस संसार में किया गया कोई भी कार्य उसके गौरव के लिए किया जाता है। यहाँ तक कि सांसारिक कार्यों को भी पूजनीय कार्य बना दिया गया। हालाँकि इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि कैल्विनवादी भाग्य की संकल्पना में भी विश्वास करते थे, जिसका अर्थ है कि कोई स्वर्ग में जाएगा और कोई नर्क में। यह पहले से निश्चित था। चूँकि यह जानने का कोई तरीका नहीं था कि किसे स्वर्ग मिलेगा और किसे नर्क, लोग संसार में अपने कार्यों में भगवान की इच्छा के संकेत देखने लगे। इस प्रकार व्यक्ति चाहे जो भी व्यवसाय करता हो, यदि वह अपने व्यवसाय में दृढ़ और सफल है तो उसे भगवान की प्रसन्नता का संकेत माना जाता था। अर्जित किया गया धन सांसारिक उपभोग में लगाने के लिए नहीं था, अपितु कैल्विनवाद का सिद्धांत मितव्ययता से रहने का था। इसका अर्थ था कि निवेश को एक तरफ का पवित्र सिद्धांत माना जाता था। पूंजीवाद के केंद्र में निवेश की संकल्पना है, जिसे पूंजी का निवेश अधिक वस्तुएँ बनाने के लिए किया जाता है, जिससे अधिक लाभ होता है, जिससे बदले में और अधिक पूंजी उत्पन्न होती है। इस प्रकार वेबर का ये तर्क प्रस्तुत करने में सक्षम थे कि धर्म इस मामले में कैल्विनवाद के आर्थिक विकास का प्रभाव डालता है। धर्म का अलग क्षेत्र के रूप में अध्ययन नहीं किया जा सकता। सामाजिक शक्तियाँ हमेशा और अनिवार्यतः धार्मिक संस्थाओं को प्रभावित करती हैं। राजनीतिक बहस, आर्थिक स्थितियाँ और लिंग संबंधी मानक हमेशा धार्मिक व्यवहार को प्रभावित करते हैं। इसके विपरीत धार्मिक मानक सामाजिक समझ को प्रभावित और कभी-कभी निर्धारित भी करते हैं। विश्व की आधी जनसंख्या महिलाओं की है, इसीलिए समाजशास्त्रीय रूप से यह पूछना महत्वपूर्ण है कि मानव जनसंख्या के इतने बड़े हिस्से का धर्म से क्या संबंध है।
पृष्ठ संख्या पैंसठ। धर्म समाज का महत्वपूर्ण भाग है और अन्य भागों से अनिवार्यता जुड़ा हुआ है। समाजशास्त्रियों का कार्य इन विभिन्न अंत्य संबंधों को उजागर करना है। परंपरागत समाजों में समानतः धर्म सामाजिक जीवन में एक केंद्रीय हिस्से की भूमिका निभाता है। धार्मिक प्रतीक एवं अनुष्ठान अक्सर समाज की भौतिक और कलात्मक संस्कृति से जुड़े होते हैं। Samajshashtra धर्म का अध्ययन किस तरह करता है, यह जानने के लिए बॉक्स में दिए गए सारांश का अध्ययन करें। अनेक बाहरी तत्वों ने धार्मिक विशेषज्ञों के पारंपरिक जीवन को प्रभावित किया है। इनमें सबसे महत्वपूर्ण है नासिक में नए रोजगारों और शैक्षणिक अवसरों की उत्पत्ति। स्वतंत्रता के बाद पुरोहितों का जीवन बड़ी तेज़ी से परिवर्तित हो गया था। अब बेटे और बेटियों को विद्यालय भेजा जाता है और पारंपरिक कार्य से भिन्न कार्यों के लिए प्रशिक्षित किया जा रहा है। अन्य तीर्थ स्थानों की तरह नासिक में भी धार्मिक क्रियाकलापों के लिए अन्य अतिरिक्त केंद्र उत्पन्न हो गए। किसी तीर्थ यात्री के लिए ताम्र पात्र में गोदावरी का पवित्र जल घर ले जाना सामान्य क्रिया थी। ताम्रकारों ने यह पात्र प्रदान किए। तीर्थ यात्री भी इन पात्रों को खरीदते थे, जिन्हें घर ले जाकर अपने रिश्तेदारों और मित्रों में उपहार के रूप में बांटते थे। काफ़ी समय तक नासिक को पीतल, ताम्र और चांदी के दक्ष दस्तकारों के लिए जाना जाता था, चूँकि उनके पात्रों की मांग अनियमित और अनिश्चित होती थी। अतः घर के सभी बड़े सदस्यों को इस कार्य में नहीं लगाया जा सकता था। अनेक दस्तकार छोटे और बड़े दोनों प्रकार के उद्योगों और व्यापारों में चले गए थे। आचार्य 1974 399 401। शिक्षा। शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, जिसमें सीखने की औपचारिक और अनौपचारिक दोनों प्रकार की Sansthayein शामिल हैं। हालाँकि यहाँ पर हम केवल विद्यालयी शिक्षा पर अपनी चर्चा को सीमित रखेंगे। हम सभी जानते हैं कि विद्यालय में प्रवेश लेना कितना महत्वपूर्ण है। हम यह भी जानते हैं कि हम में से बहुतों के लिए विद्यालय उच्च शिक्षा और अंत में रोज़गार प्राप्त करने की तरफ़ एक महत्वपूर्ण कदम है। हम में से कुछ के लिए यह कुछ आवश्यक सामाजिक दक्षताएँ प्राप्त करने का साधन हो सकती हैं। इन सभी मामलों में सामान्य बात है शिक्षा की आवश्यकता का महसूस होना।
Samajshashtra इस आवश्यकता को समूह की विरासत के प्रेक्षण या संप्रेषण की प्रक्रिया के रूप में समझता है, जो सभी समाजों में पाई जाती है। साधारण समाजों और जटिल आधुनिक समाजों में एक गुणात्मक अंतर है। साधारण समाजों में औपचारिक विद्यालय जाने की आवश्यकता नहीं थी। बच्चे बड़ों के साथ क्रियाकलापों में शामिल होकर प्रथाओं और जीवन के व्यापक तरीके सीख लेते थे। पृष्ठ संख्या छियासठ। जटिल समाजों में हमने देखा कि श्रम का आर्थिक विभाजन बढ़ रहा है, घर से कार्यों का विभाजन हो रहा है, विशिष्ट शिक्षा और दक्षता प्राप्त करने की आवश्यकता है। राज्य व्यवस्थाओं, राष्ट्रों और प्रतीकों एवं विचारों के जटिल समुच्चय की भी उत्पत्ति हो रही है। ऐसी परिस्थिति में आप अनौपचारिक शिक्षा कैसे प्राप्त करेंगे? अभिभावक और अन्य बड़े लोग प्राप्त ज्ञान को अगली पीढ़ी तक अनौपचारिक रूप से कैसे संप्रेषित कर सकेंगे? ऐसे सामाजिक संदर्भ में शिक्षा का औपचारिक और सुनिश्चित होना आवश्यक है। इससे भी आगे आधुनिक जटिल समाज सरल समाजों की तुलना में अमूर्त सार्वभौमिक मूल्यों पर निर्भर करते हैं। यही चीज इसे उस सरल समाज से अलग करती है जो परिवार, नातेदार, जनजाति, जाति या धर्म पर आधारित विशिष्ट मूल्यों पर आधारित है। आधुनिक समाजों में विद्यालयों की रचना एकरूपता, मानकीकृत प्रेरणाओं और सार्वभौमिक मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए की जाती है। इसे करने के अनेक तरीके हैं। उदाहरण के लिए कोई विद्यालय के बच्चों की एक जैसी वर्दी की बात कर सकता है। क्या आप मानकीकरण को बढ़ावा देने वाली अन्य विशेषताओं पर विचार कर सकते हैं? एमिल दुर्खाइम के अनुसार कोई भी समाज एक सामान्य आधार, कुछ विचारों, मनोभावों और व्यवहारों के बगैर जीवित नहीं रह सकता, जिसे शिक्षा द्वारा सभी बच्चों को बिना भेदभाव के संप्रेक्षित किया जाना चाहिए, चाहे वह किसी भी सामाजिक श्रेणी के हों। दुर्खाइम उन्नीस सौ छप्पन उनहत्तर। शिक्षा बच्चे को विशिष्ट व्यवसाय के लिए तैयार करने वाली होनी चाहिए और साथ ही वह उसे समाज के मुख्य मूल्यों को समाहित करने के सक्षम बनाने वाली भी होनी चाहिए। इस प्रकार प्रकार्यवादी समाजशास्त्री सामान्य सामाजिक आवश्यकताओं और सामाजिक मानकों के बारे में बात करते हैं। प्रकार्यवादियों के लिए शिक्षा सामाजिक संरचना को बनाए रखती है और उसका नवीनीकरण करती है तथा संस्कृति का संप्रेक्षण और विकास करती है। शैक्षणिक व्यवस्था समाज में व्यक्तियों की अपनी भावी भूमिका के चयन और आवंटन के लिए एक महत्वपूर्ण क्रियाविधि है।
इस पृष्ठ के अंतिम भाग में दो तरह के स्कूलों को दर्शाया गया है। पहले चित्र में अध्यापिका स्कूल के आँगन में बच्चों को पढ़ा रही है, वहीं दूसरे चित्र में खुले में बच्चों को पढ़ाते हुए दर्शाया गया है। अब आप इन चित्रों की विवेचना करें जिसमें दो प्रकार के स्कूल दर्शाए गए हैं। पृष्ठ संख्या सतासठ। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर एक चित्र दर्शाया गया है जिसमें एक बाल मजदूर को बुनाई करते हुए दर्शाया गया है। चित्र की विवेचना करें। बाल मजदूरी। इसे एक व्यक्ति को खुद को साबित करने का क्षेत्र भी माना जाता है और इसीलिए विभिन्न परिस्थितियों के लिए चयन का साधन भी, जो कि व्यक्तियों की अपनी क्षमताओं के अनुसार होता है। अध्याय दो में भूमिकाओं और स्तरीकरण की प्रकार्यात्मक समझ पर हमारी चर्चा का पुनः स्मरण करें। समाज को असमान रूप से विभेदीकारी मानने वाली समाजशास्त्रियों के लिए शिक्षा स्तरीकरण के मुख्य अभिकर्ता के रूप में कार्य करती है और शिक्षा के असमान अवसर भी सामाजिक स्तरीकरण का ही परिणाम है। दूसरे शब्दों में हम अपनी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि के आधार पर विभिन्न प्रकार के विद्यालयों में जाते हैं। चूँकि हम किसी एक प्रकार के विद्यालय में जाते हैं, हमें विभिन्न प्रकार के विशेषाधिकार और अंत में वैसे ही अवसर प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए कुछ लोग तर्क देते हैं कि विद्यालयी शिक्षा संभ्रांत और सामान्य के बीच विद्यमान भेद को और अधिक गहरा करती है। विशेषाधिकार प्राप्त विद्यालयों में जाने वाले बच्चों में आत्मविश्वास आ जाता है, जबकि इससे वंचित बच्चे इसके विपरीत भाव का अनुभव कर सकते हैं। पाठक 2002 151। तथापि ऐसे और अनेक बच्चे हैं जो विद्यालय नहीं जा सकते या विद्यालय जाना बीच में ही छोड़ देते हैं। क्रियाकलाप तेरह। छोटे बच्चों के एक विद्यालय के अध्ययन से पता लगता है कि बच्चों ने सीखा है कि कार्य संबंधित क्रियाकलाप खेल संबंधित क्रियाकलापों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण हैं। कार्य संबंधित क्रियाकलापों में कोई भी या अध्यापक द्वारा निर्देशित सभी क्रियाकलाप होते हैं। कार्य अनिवार्य है और खाली समय के क्रियाकलापों को खेल कहा जाता है। एप्पल उन्नीस सौ उनासी एक सौ दो। आप क्या सोचते हैं, चर्चा करें। पृष्ठ संख्या अड़सठ। उदाहरण के लिए एक अध्ययन बताता है, इस समय आप विद्यालय में कुछ बच्चे देख सकते हैं। यदि आप फसल के समय विद्यालय आएं तो आपको अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का एक भी बच्चा नहीं मिलेगा।
जब उनके अभिभावक जब उनके अभिभावक बाहर कार्य करते हैं तो उन पर घर की कुछ जिम्मेदारियां आ जाती है और इन समुदायों की लड़कियां कभी-कभार ही विद्यालय जाती हैं, क्योंकि वे विभिन्न प्रकार के घरेलू और आमदनी वाले कार्य करती हैं। उदाहरण के लिए 10 वर्ष की एक लड़की बेचने के लिए गाय का सूखा गोबर उठाती है। प्रतीची 2002 60। उपरोक्त रिपोर्ट दर्शाती है कि लिंग और जातिगत भेदभाव किस तरह शिक्षा के अवसरों का अतिक्रमण करते हैं। स्मरण करें कि हमने कैसे अध्याय एक में इस पुस्तक को आरंभ किया था कि किसी बच्चे को अच्छी नौकरी मिलने के अवसर अनेक सामाजिक कारकों से प्रभावित होते हैं। सामाजिक संस्थाओं के कार्य करने के तरीके को समझने की आपकी समझ अब इस प्रक्रिया का सही विश्लेषण करने में आपकी सहायता करेगी। शब्दावली। नागरिक एक राजनीतिक समुदाय का सदस्य जिसकी सदस्यता के साथ अधिकार और कर्तव्य दोनों जुड़े होते हैं। श्रम विभाजन। कार्य का विशिष्टीकरण जिसकी सहायता से विभिन्न प्रकार के कार्यों को एक उत्पादन प्रणाली में लगाया जाता है। सभी समाजों में श्रम विभाजन का कम से कम न्यूनतम आरंभिक स्वरूप होता ही है। तथापि औद्योगिक विकास के साथ पूर्व के उत्पादन प्रणाली की अपेक्षा श्रम विभाजन व्यापक रूप से जटिल हो गया है। आधुनिक विश्व में श्रम विभाजन अंतर्राष्ट्रीय विषय बन गया है। लिंग। प्रत्येक लिंग के सदस्यों के व्यवहार के बारे में उपयुक्त समझी जाने वाली सामाजिक अपेक्षाएँ। लिंग को समाज के मूल संगठनात्मक सिद्धांत के रूप में देखा जाता है। आनुभविक जांच। समाजशास्त्रीय अध्ययन के किसी निश्चित क्षेत्र में की गई तथ्यात्मक जांच। अंतर्विवाह। जब विवाह किसी विशेष जाति, वर्ग या जनजाति समूह में ही किया जाता है। बहिर्विवाह। जब विवाह कुछ संबंधित समूहों से बाहर किया जाता है। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। विचारधारा। ऐसे साझे विचार या आस्थाएँ जो प्रभावशाली समूहों के हितों को न्यायोचित सिद्ध करते हों। विचारधारा ऐसे सभी समाजों में पाई जाती है जिनमें समूहों के बीच व्यवस्थित और गहरे तक बैठी असमानताएँ पाई जाती है। विचारधारा की संकल्पना शक्ति की संकल्पना से घनिष्ठ रूप से संबंधित है, क्योंकि वैचारिक व्यवस्थाएँ समूहों में पाई जाने वाली शक्ति के अंतर को वैध ठहराती है।
वैधता, विशेष प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था के न्यायपूर्ण और वैधानिक होने की आस्था। एक विवाह, जिस विवाह में केवल एक पत्नी और एक पति हो। बहुविवाह, जिस विवाह में पुरुष की एक से अधिक पत्नी और महिला के एक से अधिक पति हों। बहुपति प्रथा, जिस विवाह में एक महिला के अनेक पति हो। बहुपत्नी प्रथा, जिस विवाह में एक पुरुष की अनेक पत्नियां हों। सेवा उद्योग, निर्मित वस्तुओं की अपेक्षा सेवाओं की उत्पत्ति से संबंधित उद्योग, जैसे पर्यटन उद्योग। राज्य समाज, ऐसे समाज जिसमें औपचारिक सरकारी तंत्र हो। राज्य विहीन समाज, ऐसा समाज जिसमें सरकार की औपचारिक संस्थाओं का अभाव हो। सामाजिक गतिशीलता, एक परिस्थिति या व्यवसाय से दूसरी परिस्थिति या व्यवसाय में जाना। प्रभुसत्ता, एक निश्चित क्षेत्र में राज्य का अविवादित राजनीतिक शासन। अभ्यास। प्रश्न एक, ज्ञात करें कि आपके समाज में विवाह के कौन से नियमों का पालन किया जाता है। कक्षा में अन्य विद्यार्थियों द्वारा किए गए प्रेक्षणों से अपने प्रेक्षण की तुलना करें या चर्चा करें। प्रश्न दो, ज्ञात करें कि व्यापक संदर्भ में आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक परिवर्तन होने से परिवार में सदस्यता, आवासीय प्रतिमान और पारस्परिक संपर्क का तरीका कैसे परिवर्तित होता है। उदाहरण के लिए प्रवास। प्रश्न तीन, कार्य पर एक निबंध लिखिए। कार्यों की विद्यमान श्रेणी और ये किस तरह बदलती है, दोनों पर ध्यान केंद्रित करें। प्रश्न चार, अपने समाज में विद्यमान विभिन्न प्रकार के अधिकारों पर चर्चा करें। वे आपके जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं। प्रश्न पाँच, Samajshashtra धर्म का अध्ययन कैसे करता है? पृष्ठ संख्या सत्तर। प्रश्न छह, सामाजिक संस्था के रूप में विद्यालय पर एक निबंध लिखिए। अपनी पढ़ाई और व्यक्तिगत प्रेक्षणों दोनों का इसमें प्रयोग कीजिए। प्रश्न सात, चर्चा कीजिए कि सामाजिक Sansthayein परस्पर कैसे संपर्क करती है। आप विद्यालय के वरिष्ठ छात्र के रूप में स्वयं के बारे में चर्चा आरंभ कर सकते हैं। साथ ही विभिन्न सामाजिक संस्थाओं द्वारा आपके व्यक्तित्व को किस प्रकार एक आकार दिया गया, इसके बारे में भी चर्चा करें। क्या आप इन सामाजिक संस्थाओं से पूरी तरह नियंत्रित हैं या आप इनका विरोध या इन्हें पुनः परिभाषित कर सकते हैं?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-11 के लिए Samajshashtra की पाठ्यपुस्तक Samajshashtra परिचय का ध्वनि पाठ। वाचन स्वर रुचि शर्मा, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक कुसुमलता और शानू मुक्सीम, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.